नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? नोच एंड वियर जो ये टॉपिक हमारा काफ़ी इंपॉर्टेंट है, यहाँ से काफ़ी एमसीक्यू बन जाते हैं हमारे प्रीलिम्स एग्जाम में, कोई भी हो, चाहे वो SSC JE हो या RRB JE हो। तो ये Fluidmechanics का चैप्टर है। तो फटाफट हम जानते हैं कि notches क्या होती हैं, Weirs क्या होते हैं। सिंपल पहले हम डेफिनेशन देखेंगे, फिर जो डायग्राम के हिसाब से मैं आपको बताऊंगा कितने तरह के नोच होते हैं, इनका ये किस तरह से भाई हम, अ, इनका यूज़ करते हैं, जो फ्लो है वाटर का या फ्लूइड का हमारा जो रेट ऑफ फ्लो है उसको मेजर करने के लिए। तो यहाँ पे नोच की डेफिनेशन क्या है, is a device. ये डिवाइस होता है, आपने लैब में कभी परफॉर्म किया हो तो हमारी प्लेट होती हैं, ये मेटल प्लेट होती हैं, जब हम लैब में परफॉर्म करते हैं रेट ऑफ फ्लो निकालते हैं तो वी शेप नोच होती है, रेक्टेंगुलर नोच होती है, ट्राइपेजोइडल नोच होती है, तो इनसे हम क्या है रेट ऑफ फ्लो निकालते हैं। Is a device use for measuring the rate of flow. ये डिवाइस है, मेजर क्या करता है, rate of flow of a liquid through a, it may be defined as an opening in the side of a tank और a small canal in such way that the liquid surface in the tank और canal is below the top edge of the opening. आपको अगर नोच को समझना है तो ये तीन वर्ड ध्यान रखो, below edge of the opening. Below edge of the opening क्या है, देखो ये, अ, हमारा कोई रिजर्वोयर लगा लो, स्मॉल कैनाल लगा लो, टैंक लगा लो, ठीक है जी। ये तो है फ्रंट व्यू जहाँ से हमारा पानी ऐसे गिर रहा है, ठीक है जी, और ये है हमारा साइड व्यू, यहाँ से पानी गिर रहा है। अब जो आपको चीज़ देखने वाली है वो चीज़ ये है कि नोच हम कैसे जानेंगे कि ये नोच है और ये वियर है। नोच में क्या होगा, जो ये वाटर लेवल का, ये हमारे मान लो साइड में कंक्रीट, अ, का स्ट्रक्चर बना हुआ है, ये हमने रेक्टेंगुलर नोच अप्लाई कर रखी है। तो यहाँ पे जो ये एज होगा इस वॉल का, कंक्रीट वॉल का या प्लेट का, हमारी मेटेलिक प्लेट का, जब हम लैब में करते हैं छोटी प्लेट होती है, बड़ी मैंने कभी देखी नहीं है ना, ये मैंने थोड़ा सा रिसर्च किया कि बड़ी प्लेट होती है मेजरिंग करने के लिए, जो हमारा फ्लो होता है रेट ऑफ फ्लो, लेकिन हाँ बड़ी भी होती हैं। तो यहाँ पे जब, अ, ये होती हैं प्लेट होती हैं या ये जो वॉल होती है हमारी मेटेलिक वॉल कह लो, कंक्रीट वॉल कह लो, तो इसके जो एड्स है ना, इससे नीचे, इससे नीचे हमारा जो वाटर का जो, अ, सरफेस है वो नीचे है, तो वो हमारे नोच कहलाएगी। अब आप इसको भी नहीं समझोगे अच्छे से। ये देखो यहाँ से पानी गहरा, ये जो हाइट है वॉल की, एक, एक वॉल मान लेते हैं ना इसको, वॉल की जो हाइट है ये बिल्कुल टॉप तक है, इससे ऊपर अगर पानी, इससे ऊपर से भी पानी बह रहा है ना, तो भैया समझ लो ये हमारा वियर है इस वॉल से ऊपर, और इस एज से नीचे है वाटर का सरफेस, तो ये हमारी क्या है, नोच है। इतनी सी बात है इसको जानने की, और कुछ नहीं है। और थोड़ा सा सिंपल वे में समझ लेते हैं। ये देखो भैया, ये हमारा इस वी को आप भूल जाओ, वी शेप नोच को, ये समझ लो ये हमारी वॉल थी पूरी कंप्लीट, ठीक है जी। हमारा रिजर्वोयर है, टैंक है, उसमें पानी भरा हुआ है। अब हम यहाँ से क्या करते हैं, ये जो कंक्रीट वॉल है, ये वॉल वाला एरिया है, अब यहाँ पे एक नोच वियर लगाते हैं। पहले हम इस दीवार को इस वी शेप में तोड़ते हैं, फिर हमारा क्या होती है जो प्लेट होती है मेजर करने के लिए, जो, अ, वी शेप प्लेट होंगी वो यहाँ पे अप्लाई कर देंगे, ठीक है जी।
अब जब हम पानी को ये यहाँ से आएगा पानी ऐसे ऐसे गिरेगा, तो एक चीज़ ध्यान रखनी है कि जो वाटर सरफेस लेवल होगा ना, वो इस एज से, इस एज से नीचे ही होगा और वो क्या है, कंटिन्यू फ्लो करेगा, तब हम रेट ऑफ फ्लो है वाटर का वो मेजर करेंगे। सिंपल सी बात थी। ऐसे ही हमारी ट्राइपेजोइडल नोच होती है। यहाँ पे जो ये एज है इससे नीचे हमारा सरफेस ऑफ जो वाटर है वो फ्लो कर रहा है, कंटिन्यू नीचे फ्लो कर रहा है, ठीक है जी, तो वो हमारी क्या है, नोच है। अगर ये वाटर ऊपर से ही फ्लो कर रहा है, यहाँ पे मान लो ये कंटिन्यू है यहाँ तक, ठीक है, ये फुल ओपनिंग नहीं है, यहाँ पे फुल है, और यहाँ पे कोई रिवर लगा लो, ऊपर कैनाल लगा लो, ठीक है जी, और कोई बड़ा बांध लगा लो, तो उससे क्या है, ऊपर से पानी बहने लग जाए तो वो हमारा वियर है। मतलब वियर, वियर क्या होता है कि एक फ्लो को, मान लो रिवर का कंटिन्यू फ्लो हो रहा है, यहाँ पे हमने एक वॉल बना दी, उसके ऊपर से पानी यहाँ पे रुकने के बाद इसके ऊपर से भी बह रहा, तो ये हमारा वियर है। ये क्यों बनाया जाता है, आगे आप डेफिनेशन में देखना, आपको वियर अच्छे समझ में आएगा। फिलहाल आप नोच देख लो, नोच कितने तरह की होती है। देखो जी, rectangular notch, V notch, trapezoidal notch, और यहाँ पे एक साइड में और है कौन सी, स्टीप्ड नोच। स्टीप्ड नोच कैसे होती है, ये हमारी वॉल है साइड में, मान लो ये हमारा रिजर्वोयर था पीछे, तो हमने यहाँ पे क्या है एक स्टीप नोच अप्लाई कर दी, वो इस तरह से होती है स्टेप वाइज सीढ़ी की तरह, ठीक है जी। और ये जो हमारा पानी है ये ऐसे फ्लो कर रहा है, इस पानी को ही हम इसका जो रेट ऑफ फ्लो है वो मेजर करते हैं। पहली बात तो ये है। दूसरा ये है कि जो ये वाटर का सरफेस होता है ना, जो ये कंटिन्यू गिर रहा होता है, इसका जो ये गिरने का जो सरफेस है ना, ये जो पानी का सरफेस जो कंटिन्यू गिर रहा है, फ्लो कर रहा है, इसका जो सरफेस है वो इस एज से हमेशा नीचे ही होना चाहिए, वो हमारी क्या होगी, नोच होगी। ऊपर हो गया तो फिर भैया तो गड़बड़ हो जाएगी ना, वो तो इससे भी यहाँ से भी पानी गिरने लग जाएगा, यहाँ से पानी गिरने लग जाएगा, तो वो तो क्या हो गया, वो तो हमारा वियर हो गया। फिर यहाँ पे वियर में क्या करते हैं हम भैया, ऑब्स्टेकल लगाते हैं, पूरा फिल करते हैं। वो तो नोच क्या होती है, नोच तो रेट ऑफ फ्लो मेजर कर रही है। वियर भी रेट ऑफ फ्लो मेजर करने के लिए होता है, लेकिन कब, जब उसको अप्लाई करने के बाद भी कितना फ्लो आ रहा है, वो आगे हम देखेंगे। तो हमने टाइप ऑफ नोच भी कर लिया और डेफिनेशन भी होगी। सिंपल सी डेफिनेशन थी कि ये जो नोच है ये डिवाइस होता है, मेजर करता है rate of flow of liquid through it may be define as a opening in a side of, किसी भी साइड में, हमारी ओपनिंग किसी भी साइड में ऑफ टैंक के और या स्मॉल कैनाल के, in such way that the liquid surface, ये जो लिक्विड का सरफेस है इन दी टैंक, ये हमारा टैंक है, uh, और canal is below the top edge, इस एज से नीचे हो ऑफ दी ओपनिंग, ये हमारी ओपनिंग है, तो ये जो वाटर सरफेस है ना, लिक्विड सरफेस है, ये इस एज से नीचे होना चाहिए, वो हमारी नोच होगी। उसके बाद है वियर। नोच का एक बेसिक सा आइडिया हो गया डेफिनेशन से, और मैंने जो टाइप बताया उससे एक कॉमन सी सेंस तो बनी गई है। आगे देखेंगे जब हम न्यूमेरिकल करेंगे और इससे रिलेटेड जो भी चैप्टर में जो भी टॉपिक आएगा उससे आपको धीरे धीरे और भी अच्छे समझ में आएगा। वियर देखो, is a concrete और masonry structure place in an open canal, open canal में over which the flow occur. It is generally in the form of a vertical wall, ठीक है जी, वर्टिकल वॉल। अच्छा जी, उसके बाद with a sharp edge, sharp edge At the top. Okay, sharp edge है भैया, शार्प है बिल्कुल। Running all the way across the open canal. The notch is a small size होती है जो हमारी नोच होती है, while the weir is of a bigger size. जो हमारे वियर होते हैं वो बिगर साइज होते हैं, वो डैम्स वगैरह में बनाए जाते हैं। जो नोच है वो स्मॉल साइज होती है। Notch generally made of a metallic plate, और वियर हमारे किससे बनते हैं, कॉन्क्रीट और मैसनरी स्ट्रक्चर से। देखो भैया ये है वियर की एक छोटा सा रफली डायग्राम बनाया मैंने, थोड़ा सा ना डायग्राम से इसको समझते हैं सिंपल लैंग्वेज में। नोच और वियर को मैंने डेफिनेशन बता दी आपको, फिर भी थोड़ा सा डायग्राम से बताया, लेकिन फिर एक बार फिर से थोड़ा सा एक बार देख लेते हैं। देखो भाई पहले मैं वियर बताता हूँ। वियर एक सिंपल सा बांध होता है। मान लो ये हमारी कोई ओपन कैनाल है, ठीक है, पानी बह रहा है, रिवर है, हमने यहाँ पे कोई दीवार बना दी, चलो जी ठीक है, कोई ऐसा लोहे का कुछ ला के रख दिया या कुछ ऐसा कोई भी ऐसे जिससे हमने एक बांध टाइप बना दिया, ठीक है जी, और उसके ऊपर से पानी फ्लो कर रहा है, तो इसको हम बोलेंगे वियर। सिंपल सी लैंग्वेज क्या है, ये हमारी भाई कोई रिजर्वोयर है, ठीक है, इसमें पानी भरा हुआ है और यहाँ पे हमने एक वियर, वियर मतलब एक वॉल बना दी है, और ये क्या कर रही है, इस पानी को रोक रही है अप अपस्ट्रीम की साइड में, ये पानी को रोक रही है भैया। लेकिन एक लिमिट आती है जब पानी ज़्यादा बहने, उसके ऊपर से बहने लग जाता है, तो ये हमारा क्या है, ये जो रुकावट है ना, यही हमारी वियर है। सिंपल लैंग्वेज में तो बात ये है। इसका यहाँ पे इसको बना के फिर क्या कर, किया जाता है, जो रेट ऑफ फ्लो है वाटर का वो मेजर किया जाता है। उसके लिए डिफरेंट डिफरेंट मेथड हैं, डिफरेंट डिफरेंट फॉर्मूले हैं, वो हम आगे जो भी वीडियो आएंगे उसमें न्यूमेरिकल करेंगे, उसमें मैं आपको बताऊंगा। एक बेसिक सा आइडिया फिलहाल हम ये देख लेंगे नोच और वियर का प्रैक्टिकली यूज़ क्या है, कहाँ पे यूज़ करते हैं। तो ये पानी का फ्लो मेजर करते हैं हम ओपन कैनाल में, ठीक है जी, और जो रिवर्स हैं वहाँ पे हम ओपन में जो वाटर होता है उसका हम पानी का जो फ्लो है उसको मेजर करते हैं। अब आती है जी नोच। नोच में क्या होता है, देखो ये मैंने दूसरी साइड में जो बना रखे थे, ये वो तो उसमें क्या है आपको साइड व्यू है समझ में नहीं आएगा, ये वाला था, लेकिन ये है फ्रंट व्यू। अब यहाँ पे पीछे पानी है काफ़ी, ठीक है, यहाँ पे आ, हमारी जो ये मैंने पहले बेस बना रखा था यहाँ पे। अब भैया ये सारी वॉल है, ये वाली वॉल है, ठीक है, ये वाली वॉल है। ये क्यों बनाई जाती है, वाटर का जो फ्लो है जो ओपन में है उसको क्या है, उसका जो वाटर रेट है, फ्लो रेट ऑफ फ्लो है उसको मेजर करने के लिए ये बनाई जाती है। जो यहाँ पे मैंने डेफिनेशन में बताई, the device of measuring rate of flow of liquid through a small canal और टैंक, टैंक में या फिर स्मॉल कैनाल में हम इसका क्या करते हैं भाई, जो रेट ऑफ फ्लो है वो मेजर करते हैं। अब यहाँ पे ये हमारी है स्ट्रिप्ड नोच, इसको यहाँ पे बना दिया, ठीक है जी। अब हमारा पानी धीरे धीरे आ रहा है भाई, यहाँ से ऐसे ऐसे करके गिर रहा है, यहाँ से भी गिर रहा है, लेकिन अगर ये पानी क्या है, इससे ये जो एड्स है ना इससे नीचे है, तो ये हमारी नोच है, ऊपर से बहने लग गया तो भाई फिर तो वो वियर ही हो गया एक किस्म का, ये तो रुकावट कर ही नहीं रहा है, यहाँ से पानी बहने लग जाएगा, यहाँ से पानी बहने लग जाएगा, तो वो वियर हो जाएगा।
नोच की सिंपल सी डेफिनेशन ये है, ये हमें इसलिए प्रोवाइड की जाती है, हम इसलिए प्रोवाइड करते हैं इसको कि जो रेट ऑफ फ्लो है उसको मेजर करें। और इसका ये क्या है, जो पानी का जो फ्लो है वो कब हमेशा इस एज से नीचे होता है, तो हमारी नोच ऊपर से बहने लग जाएगा तो वो तो वियर हो जाएगा। एक किस्म का ये हमने ऑब्जेक्ट बनाया था, एक वॉल बनाई थी जो क्या है पानी को रोक रही थी, लेकिन ये इसका तो कोई काम ही है क्योंकि पानी ऊपर से ही फ्लो करने लग गया, हम मेजर क्या खाक करेंगे। ठीक है, सिंपल सा आइडिया हो गया। नोच हमारे जो स्मॉलर साइज होता है और वियर हमारे क्या होते हैं, बिगर साइज होते हैं। इनको, इनका जो रेट ऑफ फ्लो है हम अलग अलग कैसे निकालते हैं, डिफरेंट मेथड से, डिफरेंट फॉर्मूले होते हैं, वो आगे हम आगे देखेंगे। और यहाँ पे वियर की डेफिनेशन आपने देख ली, the concrete masonry structure place in open canal over which the flow occur, it is generally in the form of vertical wall. Vertical wall जो मैंने आपको बताई, with a sharp edge at the top running all the way across the open canal. अब हम देखते हैं classification of notch and weir, इनके टाइप्स कह लो, क्लासिफिकेशन कह लो, फटाफट देख लेते हैं। वीडियो काफ़ी लंबी हो गई है यार, मैंने दो तीन बार रिपीट कर दिया है। The notches and are classify as according to the shape of opening, जो मैंने आपको चार बताई, रेक्टेंगुलर, ट्रायंगुलर, ट्राइपिजोडियल और स्ट्रिप नोच। उसके बाद according to the effect of the side of on the nappe, ये क्या है जी, notch and with end of end contraction and notch without end contraction and suppressed notch. उसके बाद है जी वियर, इस प्रोनाउंसिएशन देख लेना यार, ठीक ही बोला हो गया। उसके बाद है weir according to the shape of the opening, rectangular weir, triangular weir, trapezoidal weir, Cipolletti weir, कुछ ऐसा ही प्रोनाउंसिएशन है, ये आप देख लेना। उसके बाद according to the shape of the crest, crest के हिसाब से भी जो हमारे वियर हैं उनको बांटा गया है। According to the shape of crest क्या है, शार्प क्रस्ट वियर और broad crested weir, narrow crested weir और ogee shaped weir. And the last one is according to the effect of side of the emerging nappe, weir with end contraction, weir without end contraction. देखो गाइज, इस वीडियो से आपको एक आइडिया हो गया नोच क्या होती है, वियर क्या होता है, बस इतना सा जान लो। न्यूमेरिकल से जानेंगे इनका प्रैक्टिकली कहाँ पे हम यूज़ करते हैं, ओपन कैनाल में, ओपन रिवर में, टैंक में, ठीक है। जो बिगर वाटर बॉडी है वहाँ पे हम वियर का यूज़ करते हैं, स्मॉलर वाटर बॉडी है वहाँ पे हम किसका, नोच का यूज़ करते हैं। तो ये एक बेसिक सा आइडिया आपने ले लिया। आज इस वीडियो में इतना ही करते हैं। Thank you for watching this video. Video आपको ठीक लगी तो लाइक करना, चैनल पे नए हो तो भाई सब्सक्राइब भी करना, ठीक है। Thank you.